Hello friends, welcome to easy GK notes. दोस्तों, Current Affairs की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम आपके लिए कुछ और नए Current Affairs लेकर आए हैं जो कि एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स स्टार्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as the new director general of Sashastra Seema Bal? किसे सशस्त्र सीमा बल की नई महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर है रश्मि शुक्ला। अगर हम इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें तो महाराष्ट्र कैडर के सीआरपी के 1988 बैच के भारतीय पुलिस सेवा अधिकारी शुक्ला वर्तमान में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की सीआरपी अतिरिक्त महानिदेशक है। हमारा सेकंड क्वेश्चन है, who has become the new chairman of the central board of indirect taxes and customs? कौन व्यक्ति केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं? इसका सही आंसर है संजय कुमार अग्रवाल। सरकार ने शनिवार को संजय कुमार अग्रवाल को केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, which male cricketer has been awarded the ICC player of the month for March 2023? किस पुरुष क्रिकेटर को मार्च 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो हमारा इसका सही आंसर रहेगा शाकिब अल हसन। अनुभवी ऑलराउंडर शाकिब अल हसन को मार्च 2023 में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए ICC men's player of the month पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है। फोर्थ क्वेश्चन है, player belonging to which country Dwaine Pretorius has retired from international cricket? किस देश से संबंधित खिलाड़ी ड्वेन प्रिटोरियस से ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? इसका सही आंसर रहेगा साउथ अफ्रीका। 2016 में दक्षिण अफ्रीका के लिए पदार्पण करने के बाद प्रिटोरियस ने देश के लिए three thirty twenty twenty match, twenty seven one day और तीन टेस्ट खेले। फिफ्थ क्वेश्चन है, who has received the award in the category of best film drama at the eighteenth edition of the Gold Globe Awards? Golden Globe Awards के अस्सीवें संस्करण में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म नाटक की श्रेणी पुरस्कार मिला है? इसका सही आंसर द फेबलमैन। युवा सैमी फेबलमैन को फिल्मों से प्यार हो गया जब उसके माता-पिता उसे the greatest show on earth दिखाने के लिए ले गए थे। हमारा सिक्स क्वेश्चन है, which company has launched India's first UPI ATM? Bharat का पहला यूपीआई एटीएम की एटीएम किस कंपनी ने लॉन्च किया है? इसका सही आंसर रहेगा हिटैची। हिटैची पेमेंट सर्विसेज ने national payments corporation of India के सहयोग से व्हाइट लेबल एटीएम रूप में देश का पहला यूपीआई एटीएम पेश किया है जो सुरक्षित है। हमारा नेक्स्ट सेवन्थ क्वेश्चन है, where has the world's tallest 28 feet tall Nataraja statue been installed at the G twenty summit venue? G twenty शिखर सम्मेलन स्थल पर विश्व की सबसे ऊंची 28 फुट ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है? तो इसका सही आंसर है भारत मंडपम, न्यू दिल्ली। जब जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन हुआ था तब वहाँ पर यह स्टैचू को स्थापित किया गया था।
हमारा नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन रहेगा, who has become the new secretary of department of telecommunications? दूरसंचार विभाग के नए सचिव कौन बने हैं? इसका सही आंसर है नीरज मित्तल। सरकार ने नीरज मित्तल को दूरसंचार विभाग डीओटी का नया सचिव नियुक्त किया है। बानवे बैच के आईएएस यह वर्तमान में तमिलनाडु के अपने कैडर में कार्यरत हैं। हमारा नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन रहेगा, Chris Hipkins has been elected as the new prime minister of which country? Chris Hipkins को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? इसका सही आंसर है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड के सार्वजनिक प्रसारक आर एन जेड ने बताया कि क्रिस ने बुधवार को न्यूजीलैंड के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। हमारा नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन रहेगा, on which date world haemophilia day is celebrated every year around the world? प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व हीमोफीलिया दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इसका सही आंसर है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल। इस विकार के बारे में जागरूकता बढ़ाने और इस स्थिति से पीड़ित लोगों की आजीविका को बढ़ावा देने के लिए यह मनाया जाता है। हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन है, on which date is world theatre day celebrated every year? प्रतिवर्ष विश्व रंगमंच दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर रहेगा ट्वेंटी सेवन्थ मार्च। इस दिन मनोरंजन में उनके महत्व और समाज में उनके द्वारा लाए जाने वाले परिवर्तनों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए थिएटर कलाओं का जश्न मनाया जाता है। हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन है, on which date national vaccination day is celebrated every year across India? प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर रहेगा सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च। भारत सरकार हर बच्चे का टीकाकरण सुनिश्चित करने के लिए फ्रंटलाइन स्वास्थ्य देखभाल कार्यकर्ताओं की कड़ी मेहनत को स्वीकार करने और सराहना करने के लिए 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस के रूप में मना। थर्टींथ क्वेश्चन है, on which date world wild life day is celebrated every year? प्रतिवर्ष विश्व वन्य जीव दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर रहेगा 3 मार्च। हर 3 मार्च को पूरे विश्व में संयुक्त राष्ट्र विश्व वन्य दिवस मनाया जाता है। इस तिथि को इसलिए चुना गया क्योंकि यह वन्य जीवों को लुप्त प्राय प्रजातियों में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर कन्वेंशन CITES का जन्मदिन है। हमारा फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, on which date is world wetlands day celebrated every year? प्रतिवर्ष विश्व आभूमि दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इसका सही आंसर रहेगा 2 फरवरी। यह दिन जो 2 फरवरी 1971 को ईरानी शहर रामसर के आर्द्रभूमि पर कन्वेंशन को अपनाने की तारीख को भी चिन्हित करता है।
हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन रहेगा, Who has been appointed as the new Central Vigilance Commissioner CVC? कौन व्यक्ति नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो इसका सही आंसर है हमारा प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें तो 29 मई 2023 को राष्ट्रपति भवन में पी के श्रीवास्तव के केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट सिक्सटीन क्वेश्चन है, When is World Sleep Day celebrated every year? प्रतिवर्ष विश्व नींद दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका हमारा सही आंसर रहेगा third Friday of the March. यह एक गैर लाभकारी संगठन वर्ल्ड स्लीप सोसाइटी की पहल पर मार्च के तीसरे शुक्रवार को मनाया जाने वाला वार्षिक कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य दुनिया भर में नींद के स्वास्थ्य को बढ़ावा देना है। हमारा नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन रहेगा, On which date World Menstrual Hygiene Day is celebrated every year around the world? प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व मासिक धर्म स्वच्छता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? हमारा इसका सही आंसर रहेगा ट्वेंटी एट्थ मई। हर साल 28 मई को दुनिया मासिक धर्म स्वच्छता दिवस मनाने के लिए एक साथ आती है, जो मासिक धर्म स्वास्थ्य के महत्व को संबोधित करने और सामाजिक वर्जनाओं से निपटने के लिए जागरूकता बढ़ाती है। क्वेश्चन है, How many celebrities have been selected for the Pravasi Bharatiya Samman Award for the year 2023? कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 के भा-, प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया है? इसका सही आंसर है 27। सरकार ने प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कारों के लिए 27 प्रवासी भारतीयों को नामित किया है। क्वेश्चन है, Which female player has won the ICC Player of the Month award of April 2023? किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC Player of the Month का पुरस्कार जीता है? सही आंसर है नारुएमोल चायवाल को अप्रैल 2023 में आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया। इन्होंने केलिस नदलोवू और यूएई की कोविशा अगडागो की प्रतिस्पर्धा को पीछे छोड़ दिया था। Now our twentieth question is, who has become the new chairperson of BRICS CCIV? कौन ब्रिक्स सीसीआईवी की नई अध्यक्ष बनी है? तो हमारा इसका सही आंसर रहेगा रूबी सिन्हा। शीएटवर्क और कम्यून ब्रांड कम्युनिकेशन के संस्थापक सिन्हा यह भूमिका निभाएंगे। इनका उद्देश्य वाणिज्य और उद्यमशीलता को बढ़ावा देना है।
If you like the video, please like, share and subscribe. Bye.